मद्रप्रदेश के पुर्व मंत्री लाखन से यादव ने एक बार फिर मद्रप्रदेश के शवराज सरकार पर हमला करते हुए भाजपा सरकार को नोटों की सरकार बताया है खबर मद्य प्रदेश के बितरवार स्योगी इमरान खान से खास बातचीत करते हुए लाखन से यादव निकाहा के शवरासरकार में माफिया नरंकुष हो गए है आज हम बितरवार रेष्ट आउस पर चेत्रिय बिधायक एबं मद्य प्रदेश के कांग्रेस के कद्दावर नेताओं में गिने जाने वाले पूरू मंतरी लाखन सिंग यादव जी से आज चर्चा करेंगे क्या मद्य प्रदेश की राजनी जी पर क्या कुछ चल रहा है तो आज हम जानेंगे चेत्रिय बिधायक एवन पूर मंतरी लाखन सिंग यादव जी आपका ख़वर मद्य प्रदेश में बहुत-बहुत स्वागत है चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद यादव जी मद्य प्रदेश सरकार ने भी हाल ही मैं सिवरा सिंग चौन का बयान आया है कि मद्य प्रदेश में ओन-लाइन सराप की बिक्री भी चाली होने वाली है वहीं मद्य प्रदेश की बरिष्ट बाचपा की नेत्री मानी जाती है सुस्त्री उमा भारती जी वो एक भिरोध प्रदसन के लिए तहीया आ रहे हैं तो क्या बाचपा आपस में असमंजस नहीं बना पा रही है देखिए निश्यत तोर पर यह दोनों के अलग-अलग ब्यान है सिवराज सिंग जी कुछ कह रहे हैं उनकी जो नेता हैं वो कुछ उनका अलग स्टेटमेंट है उमा भारती जी चाहती हैं सराप बंदी टूटल बंदो सराप पे टूटल बेन करना चाहती है सिवराज सिंग जी होम डिलेवरी देने की बात कर रहे हैं तो निश्चित तोर पर कहीं कहीं दोनों में तालमेल की कमी है और मैं ऐसा मानके चलता हूँ जब से मद्द प्रदेश में भारती जनता पार्टी काविज हुई है पूर्व के पिछले पंदरा साल और अभी जो का प्रटों की सरकार इनों ने बनाई तब से मद्द प्रदेश में माफिया जितने भी हैं वो पूरी तरह निरंकोस हो गए अभी आपने मुरेना में जो एक बड़ा कांड हुआ जिसमें 27-28 लोग की मौत हुई है ये सराफ की बज़े से हुई है एक तरफ तो उस सराफ को जो अवैद सराफ बन रही है जो गलत तरीके से जिसको प्रड़क्ट किया जा रहा है वो सराफ को रोकने की बात तो आप कर नहीं रहे हैं सेकंडरी आप जो हॉम डिलेवरी वाइन की बात कर रहे हैं और हॉम डिलेवरी ये दिया आप करते हैं तो निश्चित तोर पर घर का बच्चों के सामने सराफ पियाएगा तो उसका बैड इंप्रेशन अपने बच्चों पर उनकी फैमिली पर भी पड़ेगा तो मुझे लगता है सिवराज सिंग जी किस हालात में क्यों यह सब कर रहे हैं जब मेरी कई लोगों से चर्चाई तो लोगोंने का फंड जननेट क करने के बहुत सारे सोर्से से मुझे लगता है यह वाइन की जगे और बहुत सारे सोर्सों से फंड जननेट किया जा सकता है गवर्मेंट को चलाने के लिए लेकिन यह उनकी जो सोच है कि घर में डिलेवरी कराके वाइन दी जाए मुझे लगता इससे प्रदेश में तमाम स जो हमारे बच्चे हैं हमारे जो महला हैं उन पर जब घर का मुक्या घर में दारू पिएगा टेबल पर लगा के साम को दारू पिएगा तो निश्चे तोर पर उसका बैड इंप्रेस जाएगा मुझे लगता है शिवराज सिंग जी को अपना ये वक्तब या जो उनकी पॉल् से जो आज आप बने की घरगर दुकान ने को बुद्धिया था और आज उमाभार्ती के समर्थन में कांग्रेस उतर रही है तो इसमें कहीं ने कहीं कांग्रेस भी दोड़ी राज निटी अपना रही है कांग्रेस ने घर गर जैसे आज इन्हों ने बिलकुल कॉर्णरों प भारती जनता पार्टी ने किया है और आप लोग खुद महसूस कर रहे होंगे आप लोग खुद देख रहे होंगे कि असल सच्चा ही क्या है दूसरी बात मैं करूँ जैसे कि पूरे भारत में अभी किर्शी कानून तीन जो मोधी सरकार द्वारा तीन काले कानून जो लाए ग कांग्रेस पूरे समर्तन में आ गई है तो आकर क्या आया क्यों नहीं मान रही सरकार देखिए कांग्रेस सुरू से ही किसानों के साथ हमेशा खड़ी रही है चुकि जब ये नरेंदर मोधी के दौरा जो तीन काले कानून किसानों के लिए लेके आए ते उस समय पूरे इसके जितने भी संग्ठन थी सारे संग्ठनों की एक सोच थी किसमें हम पॉलिटिकल इस आंदोलन को नहीं देना चाहते पॉलिटिकल रूप नहीं देना चाहते तो उन्होंने सारे पॉलिटिकल पार्टियों को विरेक कर दिया था उस समय हम वैक फ्रेंट पे किसानों का स लेकिन लगा हुआ दिली के बॉर्डर पर हमारा किसान पड़ा हुआ जहां अभी तक सो से उपर लोगों की मौत हो गई उस अंदुल में लसहीद हो गए उनसे बात करने का एक टाइम नहीं मिला है यह चुकि यह नरेंद्र मोदी की भी अपनी एक मजबूरी है मजबूरी उन नहीं मोदी जी के चुनाम में जो फंड का काम किया तो आज उनकी अपनी मजबूरी है और उस मजबूरी के वजए से खुद की सरकार के लिए खुद की कुर्सी बचाने के लिए वो जो है इस देश के किसानों को गर्त में डखेल रहे हैं मुझे लगता है कि किसानों का जो इतना लंबे समय का आंदोलन है जे देश का पहला आंदोलन है और मुझे लगता है कि मोदी जी को ये कानून वापिस लेना चाहिए अगर वापिस नहीं लेंगे तो कांग्रेस आज पूरी तरह अभी तक वैक फ्रेंट पे थी अब हम सब लोग फ्रेंट पे आकर किसानों के साथ खड़े हैं और मुझे लगता है आगे आने वाले समय में किसान जिस तरह से उग्र रूप ले रहा है अभी तक उ इतने सतर पे चतर आट सतर दिन से बॉर्डर पे पड़े हुएं बड़े बड़े उन्होंने रहलियां की हैं लेकिन आज तक कहीं भी कोई वी ऐसे एक्टिविटी जो नहीं की जिससे आतंक जैसा माहौल बने तो यह भारती जनता पार्टी की सोची समझी चालती किसानों को बदनाम करने के लिए अन्हें पार्टियां जो समर्तन करने के लिए जो पिया था एदब जी आगामी 11 तारिक को आपके PCC अद्धेच की बोपाल में मीटेंगा नगर नगरी चुनाओ को लेकर तो क्या रणनी थी आपकी नगरी नेका चुनाओ को लेकर किस तरह की तैयारी प्रियास कर रहे हैं कि हम लोग जो अभी वाई एलेक्षन था उसमें हमारी कुछ कमियां रही उन कमियों को हम लोग सुधा रहेंगे और इस वार हमारे कॉर्परेशन के चुनाओं चाए पंचाहित के चुनाओं उन चुनाओं में हमारा प्रयास है हमारे प्रदेश अद्य पंचाय तो इनमें हमारा वैतर प्रदर्शन होगा ऐसा हमें बरोसा क्या मुद्द्ध क्या रहेंगे आपके क्या जनता की पूद्ध के पर कोई चुनाव नहीं हुआ है के बाल एक इससे पहले उप चुनाव चुनाव जह हुआ था वू के बल अलब रोदी और उस पर राजन जनता पार्टी का जो कारकाल था उसमें पूरे मद्ध परदेश का किसान बेहाल रहा उसका परणाम यह हुआ कि दो अज़ार अठारा में उनी मद्ध परदेश के आम आवाम ने यहां कांग्रेस की सरकार बनाई और कांग्रेस की सरकार 14 मैंना रही और उसी पीरिड में भा पर आज पूरी तरह किसान फुर वे आल है अभी हम लोगों की जब सरकार 15 मैंने हुई थी तब हमने हमारी कन्याओं के व्याओं के लिए 50,000 रुपे की इन्होंने घटा के वही कर दी हैं तो मुद्ध हमारे जो अठारा में हमने जो मुद्ध लेके चले थी उनको हम पूरी साल में कुछ ऐसी विसंगतियां हुई है ऐसे कुछ नहीं मुद्ध हैं उनको भी इंकलूट करेंगे उनके आधार पर हम लोग चुनाव लड़ें तो आपने सुना है हमारे बीच मद्ध प्रदिस के कद्दाबर नेता पूरों मंत्री लाकन सिंग आदावाज हमारे बीच और उन्होंने सारे किसान प्रोटेक्स जो चल रहा है उस पर बताया क्या कैसे क्या करना है कि हमारी पाइटी और वो आपके जो मैंने अभी बात की ती दारूबाली उसमें क्या कुछ चल रहा है उसको लेकर भी इनने बताया और नगरिये निका चुनाव को लेकर भी इनने बताया तो आप बने रही हमारे साथ में इमरान कान कफ़र मद्दे परदेश से आप बने रही हमारे साथ अंगले फिर मेमान से होगी मुलाकाच